स्मार्ट नोपली में आप सभी क्या स्वागत है दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत जादे इपॉटेंट है एंटी ए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने क्लियर कर दिया है कि जो कंबाइन एक्जाम नीट एम्स और जीक्मर होगा वो लागू कब से होगा मैंने कल आ लाग होगा तो चलिए आपको आज क्लियर करते हैं फ्रेंड यह जो ओफिसियल वेबसाइट नेशनल टेस्टिंग एजेंसी का है और इन्हों ने आज अपडेट्स कर दिया है 2020 का और इन्हों ने यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि यह लागू 2020 में ही होगा यानि अब नीट एम्स और जिपमर का एक्जाम जो है नीट लेगा यह ती दोनु जो है एम्स और जिपमर नीट के थू ही काउंसलिंग करेगा और यह 2020 में ही लागू होगा आपको यहाँ पढ़कर क्लियर पताता हूं यहाँ पे क्लियर लिखावा है नेशनल नेशनल एलिजिबिलिटी कम एक्वम्स और झाचेश 2020 यह नेट ईची दो अजर भीस विल ब इतनलने थाटलेशनल तस्ट फ Issन टो म्बऌ जों ठीजिबिए कोर्स म्बऌ बिवस और बिवस के लिए एंग अधर उंग्रजए अटरग्रजए उनिद्रेट दिपन एक्टोर्स टेलिए और यहां पर और यह 2020 का पूट जो भी यह वेबसाइट है तो फ्रेंड यह क्लियर हो गया है मैं तो पहले भी क्लियर किया था लेकिन बहुत सारे स्टुडेंट को यह डाउट था कि एकेडिमिक इयर जो होता है 2020-2021 जो लिखा हुआ है इसका मतलब यह हुआ कि 2021 से लाग हुआगा एकेडिमिक इयर नौबर से होता है लेकिन देखो फ्रेंड यह NTA ने अपने वेबसाइट पर साफ क्लियर कर दिया है तो आपको अब साफ हो गया है कि एक्जाम 2020 में ही कमबाइन होगा एम्स जीपमर और नीट का फ्रेंड अब इसके लिए आपके मन में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए अब बात करते हैं सीलेबस का तो फिरहाल तो सीलेबस नीट ने कोई भी अभी अपडेट्स नहीं किया है लेकिन जो डारेक्टर है NTA कि उन्होंने साफ कर दिया कि नीट के सेलेबस में कोई भी बदलाओ नहीं किया जाएंगे कुछ भी बदलाओ नहीं होगा जो अभी तक नीट में आता था बाईलोजी केमेस्टिक फिलिक्स में 90 कोशन बायो 45 फिलिक्स 45 केमेस्टिक में वह फॉल होगा बस मुझे आप सब को हैं बताना था दोस्तों अधर आपको चाहते हैं आपकी नीट या मेडिकल के रिलेक्ट कोई भी अपडेट्स तो चैनल को सब्सक्राइब करना भूले ताकि सब्सक्राइब करने के बाद मेरा वीडियो आपके मुबाईल तक पहुंच सके थैंक्स फॉर अच्पी वीडियो